नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? आ, मेरा नाम नवीन पंचाल और स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आपके काफ़ी मैसेजेस के बाद मैंने आ, आज का जो पीपीटी बनाया है वो है SURGICAL INSTRUMENT, जिसमें आपके ऑलमोस्ट सभी सभी के इंस्ट्रूमेंट आपके क्लियर हो जाएंगे, है ना। तो चलिए शुरू करते हैं आज के लेक्चर्स में। अ, मैंने इंस्ट्रूमेंट की कुछ कैटेगरी डिवाइड कर रखी है, अ, जिसमें आपके, अ, बहुत सारे लोग कहते हैं कि इनका फंक्शंस क्या होता है, तो मैंने एक कॉमन उनको एक कैटेगरी में डिवाइड कर दिया है ना, ताकि उसमें से आपका जो भी होगा इंस्ट्रूमेंट, जैसे कटिंग एंड डिसेक्टिंग होंगे तो उसमें जितने भी इंस्ट्रूमेंट होंगे वो या आइदर कटिंग के होंगे या डिसेक्टिंग होंगे। जैसे ग्रास्पिंग का होगा तो वो पकड़ने के लिए, होल्ड करने के लिए वो होगा। तो चलिए एक एक कैटेगरी हम डिस्कस करते हैं। फर्स्ट कैटेगरी हमारी है वो है कटिंग एंड डिसेक्टिंग, ठीक है। कटिंग और डिसेक्टिंग क्या है, इनमें से वो इंस्ट्रूमेंट आएंगे जो जिनका शार्प एज होगा, है ना, और जिसका यूज़ किया जाएगा डिसेक्ट, इंसाइज करने में और सेपरेट एक्साइज किसके, टिश्यू को करने में, है ना। यहाँ पे दिल्ली एम्स का सबसे ज़्यादा बार क्वेश्चन पूछा गया था, मैं उसके बारे में थोड़ा डिस्कस करूँगा। नाइफ हैंडल के बारे में, नाइफ हैंडल के बारे में बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया दिल्ली एम्स में। जो लोग नहीं कभी उन्होंने ऑपरेशन थिएटर में काम किया है, कभी क्लिनिकल नहीं किया, तो उनके लिए भी मैं यहाँ पे एक ट्रिक बताऊंगा। देखो, ये तीन तरीके के आते तो मेनली बहुत टाइप के ये हैंडल है, there is a knife handle, है ना, और इस पर ब्लेड लगती है। क्वेश्चन जो पूछा जाता है कि भाई सात नंबर में कौन सी ब्लेड लगती है, चार नंबर में कौन सी लगती है, तीन नंबर में कौन सी लगती है। कंबाइन एम्स में अभी ये क्वेश्चन पूछा गया था, है ना। तो चलिए चर्चा करते हैं। ओके, यहाँ पे मैंने एक ट्रिक बना रखी है कि जिन ब्लेड के प्रीफिक्स में, प्रीफिक्स मतलब आगे अगर एक आ रहा है, द वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, जिसके आगे एक आ रहा है, जैसे दस के, ग्यारह के, बारह के और पंद्रह के, इन तीनों के आगे एक आ रहा है, उनमें तीन नंबर और सात नंबर की नाइफ हैंडल में ये अटैच होंगी, है ना। दूसरा, जिन न्यूमेरिक प्रीफिक्स के आगे दो आ रहा है, जैसे बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस और चौबीस, उनमें नाइफ हैंडल चार में वो फिट होंगे। ये आपको ध्यान रखना है, ये बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है, है ना। जैसे ये चार नंबर है और ये आपका तीन नंबर है, है ना। तो जो तीन और सात है, है ना, जो तीन और सात है, मैं इसकी पहले वाली स्लाइड बताता हूँ आपको। ओके, ये यहाँ पे देखिए, जो तीन, ये वाला जो तीन है और सात है, उनके आगे जिसके प्रीफिक्स आगे एक होगा वो ब्लेड इसमें अटैच होगी, और चार नंबर जिसके आगे दो प्रीफिक्स है वो वाली ब्लेड यहाँ पे अटैच होगी, ठीक है। ये बहुत बार एग्जाम में आप क्वेश्चन पूछा गया है। एक ये क्वेश्चन पूछा जाता है, दूसरा क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि कौन सी नाइफ किसके लिए काम में आती है। तो आप देखिए दस नंबर की ब्लेड है, ब्लेड है, ये कितने नंबर की है, दस नंबर की। जब भी आपको लार्ज स्किन इंसिजन लगाना होता है तब आप कौन सा यूज़ करते हैं, दस नंबर की स्किन, है ना। आप मुझे कमेंट सेक्शन में ये बताना इसमें कौन सा नाइफ हैंडल, ये नाइफ कौन से नाइफ हैंडल में लगेगी, ठीक है। पंद्रह यूज़ किया जाता है बिल्कुल जो शॉर्ट और माइन्यूट से इंसिजन लगाने हैं, और ग्यारह नंबर की ब्लेड वहाँ यूज़ की जाती है जहाँ पे आपको स्किन को पंचर करना हो, जहाँ डिप इंसिजन करना हो, स्किन को पंचर करना हो, वहाँ पे आप ग्यारह नंबर की ब्लेड यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ये बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। इस बार ये ये पूछा गया था कि दस नंबर ब्लेड कहाँ काम आ रही है, है ना, और ये किस नाइफ हैंडल में लगती है। तो ये आइदर सात में लगेगी, आइदर तीन में लगेगी, ठीक है। बढ़ते हैं आगे। अदर कुछ नाइफ हैंडल है जो आपको ध्यान में रखने हैं। एक बेवर्स नाइफ है जो कि बहुत डेलिकेट केस में यूज़ करते हैं, है ना, ये भी है। आज मैं ज़्यादा ब्रीफ डिस्कस नहीं करूँगा। यहाँ पे मैंने एक इमेज बेस दे रखा है कि भाई कैसे लोड करना है नाइफ हैंडल को, कैसे नाइफ लगानी है, क्योंकि वीडियो के बेस में आपको ये पूछा जा सकता है, है ना, कि भाई इसमें से क्या चीज़ गलत हो रही है। तो ये मैंने स्टेप बता रखी है, आपको स्टेप ध्यान रखनी है। ये लोडिंग का कैसे आपको नाइफ हैंडल पे नाइफ लगानी है, ठीक है। नेक्स्ट, ये कैसे रिमूव करना है, है ना, एक ब्लेड को कैसे रिमूव करना है। आप देखना, आप नाइफ हैंडल से उस ब्लेड को थोड़ा पुल कर रहे हैं और पुल करने के बाद आगे की तरफ स्ट्रोक कर रहे हैं इमेज टू में। आ, एक मिनट, ओके, यहाँ पे आप देखिए, पहले आपने यहाँ पे पुल किया, फिर इसको आगे स्ट्रोक किया एंड then इसको रिमूव कर लिया, और फिर उसको जो भी आपका कंटेनर है उसमें आपको कंटेनर को उसमें डाल देनी है, उसको डिस्कार्ड करना है, ठीक है। ये इसका प्रोसेस में क्वेश्चन पूछा गया था, इसलिए मैं थोड़ा सा इसको डिस्कस कर रहा हूँ। Now next is a scissor. Scissor जो होती है स्ट्रेट हो सकती है, एंगल हो सकती है, स्ट्रेट हो सकती है, एंगल हो सकती है, टिप में भी पॉइंटेड हो सकता है, ब्लंट हो सकता है, लॉन्ग और शॉर्ट हो सकता है। जिस हिसाब से इसका पर्पस होता है उसी के हिसाब से इसका इंटेंट किया जाएगा, ठीक है। बढ़ते हैं एक एक सीजर में। This is your straight Mayo scissor, ये आपका बैंडेज ड्रेसिंग सीजर, ठीक है। अब टिश्यू डिसेक्टिंग सीजर, जैसे कर्व्ड मायो सीजर, ये क्वेश्चन पूछा गया था इस बार के एग्जाम में, ये भाई कौन सी सीजर है? That the curved Mayo scissor. Metzenbaum scissor, tenotomy scissor, ये आपके लिए नई हो सकती है। टीनोटॉमी सीजर, इसको मैंने नया ऐड किया है। ये स्पेशली डेलिकेट जो प्रोसीजर्स होते हैं उनमें काम किया जाता है। वैसे सभी सीजर्स आपके टिश्यू को डिसेक्ट करने में ही काम आ रहा है क्योंकि इनकी कैटेगरी वही है, है ना। लेकिन ये टीनोटॉमी जो सीजर है वो स्पेशली ऑप्थेल्मिक सर्जरी और न्यूरो सर्जरी में यूज़ की जाती है। That's the tenotomy scissor. ये आयरिस सीजर है। आयरिस सीजर में आप देखिएगा आगे की तरफ बहुत शार्प है और ये आपके जो आई सर्जरी है उसमें इस सीजर का यूज़ किया जाता है। नाम से ही पता चल रहा है आयरिस सीजर।
अदर कटिंग इंस्ट्रूमेंट जैसे दिस रॉन्जर। रॉन्जर किस काम आता है? रॉन्जर एक फोर्सेप्स टाइप है, एक कटिंग जो टफ टिश्यू होते हैं, स्पेशली जैसे अगर बोन को अगर कट करना है तब ये रॉन्जर काम में लिया जाता है। रॉन्जर बहुत टाइप के होते हैं, एक पिट्यूटरी रॉन्जर होता है, है ना। मैंने कुछ टाइप यहाँ पे डिस्कस कर रखे हैं, आप इनके इमेज एक बार देख लीजिएगा, है ना। ये चार टाइप हैं इसकी, आप इसकी इमेज गूगल पे जाके सर्च कर सकते हैं। वैसे इसका पूछा नहीं जाता इसलिए मैंने इसका इसमें मेंशन नहीं किया। That is a osteotomy. Osteotomy किस काम आता है? ये इंस्ट्रूमेंट होता है जब भी किसी बोन को कट करना है, उसको प्रिपेयरिंग फॉर बोन, तब इस ऑस्टियोटॉमी का यूज़ करते हैं। This is a curette. Free Freer elevator, ये आप देखिएगा फ्रीयर एलिवेटर, ये जो भी आपके न्यूरोसर्जिकल प्रोसीजर में यूज़ किया जाता है और आ, जैसे एलिवेट करने के लिए, सॉफ्ट टिश्यू को एलिवेट करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। पेरोस्टोम को ईएनटी वाले में भी इसका यूज़ करते हैं, है ना। फ्रीयर एलिवेटर आप देखिएगा, ये थोड़े से एलिवेटर यहाँ पे थोड़ा सा चपटा है, है ना। That's the Freer elevator. Rasp, rasp किस लिए काम आता है? दोनों तरीके से आप यहाँ पे भी चपटा, इधर भी है। आ, ये कभी भी किसी बोन या किसी ग्राफ्ट लगाने से पहले इसका यूज़ किया जाता है, किसी प्रोस्थेसिस लगाना, ग्राफ्ट लगाना, तब इसके पहले इसका यूज़ किया जाता है। है आपका नाम रेस्प, है ना। आपको एग्जाम में क्या पूछा जाता है कि भाई चित्र जानो प्रतियोगिता में कि भाई ये कौन सा इंस्ट्रूमेंट है, आपको इंस्ट्रूमेंट दे दिया जाता है और आपको उसका नाम पहचानना। नेक्स्ट हम ग्रास्पिंग और होल्डिंग कर रहे हैं। आ, ये इंस्ट्रूमेंट किस काम आते हैं? आइदर किसी टिश्यू को ग्रैप्स करने के लिए, होल्ड करने के लिए। आ, कुछ फोर्सेप्स होते हैं। अच्छा, क्यों यूज? क्योंकि सराउंडिंग टिश्यू को इंजुरी ना हो, है ना। तो कौन कौन सा इंस्ट्रूमेंट है देखते हैं। ये सभी फोर्सेप्स हैं, है ना, एक एक के बारे में। This is the Kocher forceps. Kocher forceps आपका ओबीजी में अगर आ, आपको ए आर एम करना है, आर्टिफिशियल रप्चर ऑफ मेम्ब्रेन करना है, तब आप कोचर फोर्सेप्स का यूज़ करते हैं, है ना। Allis forceps, Babcock, sponge holder, towel clip, Adson's. Adson's का एक तरीके का टूथ फोर्सेप्स है, जो कि जो इसको लॉकिंग फोर्सेप्स भी कहते हैं, और जो टिश्यू को होल्ड करने में यही काम आता है, ठीक है। There a tissue fold, Ferris Smith forceps, DeBakey, DeBakey को बहुत सारे लोग पिकअप भी बोलते हैं, है ना। ये भी टिश्यू को होल्ड करने में काम आता है। Russian forceps. Next we are discussing the clamping and occluding forceps, है ना। तो ये इंस्ट्रूमेंट का, इसमें जितने भी इंस्ट्रूमेंट आएंगे वो क्या करेंगे, आइदर तो क्लैम्प करेंगे या किसी स्ट्रक्चर को ऑक्लूड करेंगे, है ना। इसी के लिए इंस्ट्रूमेंट काम आते हैं। देखो मैं ज़्यादा डिस्कस नहीं कर रहा हूँ क्योंकि आपका सिर्फ इमेज दिखाई जाएगी और आपको उसका नाम बताना है, है ना।
मॉस्क्यूटो, क्रिल, मॉस्क्यूटो और क्रिल दोनों का कंपैरिजन, कैली तीनों का कंपैरिजन, टॉन्सिल चारों का कंपैरिजन आप देखिए। मैं एक और, मैंने एक और इमेज डाली है कंपैरिजन की, पियोन। अब आप इस इमेज को देखिए, अगर आपके सामने कोई ऐसी इमेज आ जाए, देखो मॉस्क्यूटो सबसे छोटा है, इसके बाद क्रिल है, इसके बाद कैली है, इसके बाद टॉन्सिल्स है, उसके बाद सबसे बड़ा है आपका पियोन, है ना। ये मेनली क्या काम आ रहे हैं, किसी भी टिश्यू को होल्ड करने में, टिश्यू को होल्ड करने में ये काम में लिए जा रहे हैं, है ना। ये मॉस्क्यूटो बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, है ना। मॉस्क्यूटो का बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, हो सकता है इस बार इनमें से कोई दूसरा इंस्ट्रूमेंट दिखा दे, है ना। आपको थोड़ा सा साइज़ देखते हुए चलना है कि भाई क्या कौन सी साइज़ दे रखी है, है ना। बढ़ते हैं आगे। This is the right angle, आप यहाँ पे इसका देखिएगा थोड़ा सा राइट एंगल को पहचानने का तरीका, यहाँ पे थोड़ा सा ये थोड़ा सा मुड़ा हुआ रहता है राइट एंगल, है ना। Then non crushing clamps, non crushing clamps जिसकी वजह से कोई स्ट्रक्चर डैमेज नहीं होती है, that is a bowel clamp, vascular clamp, vessels को क्लैम्प करने के लिए। बुलडॉग, ये एग्जाम में दो तीन बार पूछा गया, bulldog very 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 important है बुलडॉग, है ना। इसका थोड़ा सा प्लास्टिक वर्जन भी आता है, है ना, बुलडॉग का। ये जो हार्ट की या जो भी वेसल्स हैं, वेस्कुलर सर्जरी में इसका यूज़ किया जाता है, उसको ऑक्लूड करने में बुलडॉग का यूज़ किया जाता है। ये इमेज बहुत बार एग्जाम में पूछी गई है। Next, next exposing and retracting, कि भाई वो इंस्ट्रूमेंट जिससे एक्सपोज किया जा सकता है और रिट्रैक्ट भी किया जा सकता है ना। हैंड हेल्ड कि भाई दो टाइप के होते हैं, एक तो हाथ से होल्ड करने का और दूसरा सेल्फ रिटर्निंग, अपने आप उसको एक्सपोज करते हैं, है ना। कौन कौन से हैं देखते हैं। जो हैंड होल्डिंग है, स्किन हुक, स्किन को रिट्रैक्ट, रिट्रैक्ट करने के लिए, Senn, Cushing vein retractor, Volkmann, army, navy army retractor, malleable ribbon retractor, Richardson's retractor, Kelly retractor, Harrington retractor, Deaver's retractor. अब वो रिट्रैक्टर जो सेल्फ रिट्रैक्ट करता है, जिसमें आपको ज़रूरत नहीं पड़ती, वो अपने आप रिट्रैक्ट करेंगे, that is a Wartner, Wartner, cerebellar, Gelpi, Balfour. ये क्वेश्चन पूछा गया था बेलफोर रिट्रैक्टर, ये इमेज बेस में दो तीन बार पूछा गया बेलफोर का, तो इसको भी आप थोड़ा सा रिमाइंड करके चलिएगा। नेक्स्ट बुक वॉल्टर। नेक्स्ट हम पढ़ रहे हैं सुचरिंग एंड स्टैपलिंग, है ना। सुचरिंग वो जैसे सुचर करने में काम आ रहे हैं, जिसमें नीडल होल्डर आपका बहुत इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट है। देखते हैं कौन कौन से हैं। पहले हम समझते हैं needle holder, this a Webster needle holder, Crile Wood needle holder, Mayo Hegar needle holder, Cristovao. Cristovao ये कभी एग्जाम में नहीं पूछा गया, मेरे हिसाब से ये पूछना चाहिए। ये जो बहुत डेलिकल स्ट्रक्चर है, स्पेशली सी टी वी एस, जिस आपने जिसने सी टी वी एस में काम करा होगा वो कैस्ट्रोवेजो को जानता होगा, है ना। कार्डियोथोरेसिक वेस्कुलर सर्जरी में जिसने भी काम किया है वो आ, इसको जानता होगा ना, कैस्ट्रोवेजो को।
स्किन स्टेपलर और वैक होम होमोक्लिप एप्लीकेटर। देखो ये कुछ एप्लीकेटर है, इसमें भी अब की बार कंबाइन AIIMS में ये क्वेश्चन पूछा गया था कि कौन से कलर का एप्लीकेटर कहाँ लगता है। ये कुछ एप्लीकेटर्स हैं, है ना, red applicator, yellow applicator, blue applicator, इस वाइट एप्लीकेटर। तो इनमें ये कुछ क्लिप हैं, ये हीमोस्टेट का काम करते हैं। किसी वेसल्स को या बहुत कैपिलरी को अगर आपको स्टेट करना है तो आप इस क्लिप एप्लीकेटर से उस वेसल्स को ऑक्लूड करते हैं। That's a very very important. There is a liga clip applicator, staplers आपने देखे होंगे। नाउ अब वो इंस्ट्रूमेंट देखते हैं जिससे आप देख पा रहे हैं एग्जामिन करने के लिए किसी कैविटी को, किसी ऑर्गन को, किसी स्ट्रक्चर को अगर आपको देखना है तो कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज़ किए जाते हैं वो हम डिस्कस करेंगे। This is a nasal speculum, vaginal speculum, rectal speculum, this is endoscope, different kind of endoscope, laparoscopic trocars, laparoscopic instrument, ये लेप्रोस्कोपिक इंस्ट्रूमेंट है आपके, और thoracoscopic trocar, arthroscopy cannulas, cystoscopy sheets, camera and light codes, flexible bronchoscope, flexible ureteroscope, these are the proctoscope. Now suction, है ना, जिससे आप सक करते हैं, that's a Vancouver suction catheter, Frazier suction catheter, pull. Next probe and dilator, है ना, जो डायलेट करें, this a uterine dilator जिसको हैगर डायलेटर भी कहते हैं, this a uterine sound, urethral sound. ये डायलेटर मैंने ओबीजी के जो इंस्ट्रूमेंट है उसमें सब बता रखे हैं ना। Lacrimal duct probe, vascular, uh, tunnelers. Next measuring, ये बहुत कम पूछा जाता है। This a ruler, depth gauge, total hip trials, micro instrument, Castroviejo needle holder जिसे मैंने बताया था सी टी वी एस में यूज़ किया जाता है। माइक्रो सीजर, जो भी जब सर्जरी करते हैं सी टी वी एस में तो जो कोरोनरी आर्टरीज हैं उनको, अ, स-, इंसेक्ट करने के लिए माइक्रो सीजर काम में ली जाती है, है ना। Bishop's, Hammer, forceps. Next is a power instrument, जो बैटरी से चलते हैं, है ना, बैटरी पावर्ड है, एयर पावर्ड है और इलेक्ट्रिक पावर्ड से, है ना। There is a Stryker system, Midas Rex, T P S system, arthroscopy saver, ये आपके ओटी का माइनर सेट है। This is a major set है, इसमें आप क्लिप एप्लीकेटर देख पा रहे हो, है ना। मेजर सेट अपर ट्रे की, मेजर रिट्रैक्टर सेट। Now ये तो आपके लिए इंपॉर्टेंट साबित हो सकता है क्योंकि इससे क्वेश्चन पूछा जाना चाहिए अब की बार कि भाई कैसे हैंडल करना है, ठीक है। तो आपको कोई इंस्ट्रूमेंट का कोई वीडियो दे दिया जाएगा और आपको बताना है कि how to handle, भाई आपको कोई सीजर देने को इंस्ट्रूमेंट देना है तो आपको कैसे, अ, सर्जन के हाथ में देना है। तो that are the, अ, अ, तरीका, ये वो तरीका है जिससे आप उसके हा-, सर्जन के हाथ में आप प्रोवाइड करेंगे, है ना। ये तरीका आप देख लीजिएगा।
ऐसे, और यहाँ पे सर्जन का हाथ रहेगा, इधर सर्जन का हाथ रहेगा, हाथ में बनाने की कोशिश कर लेता हूँ लाइक दैट, है ना, और ये आपका हाथ है, ठीक है। नेक्स्ट this a Vicryl. Vicryl को कैसे लोड किया जाता है, बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है। अगर आप चाहते हैं कि मैं सभी सूचर्स के लिए एक वीडियो बनाऊं तो आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करना है, और ताकि मैं इस पर भी एक वीडियो बना लूं, क्योंकि इस पर क्वेश्चन पूछा जाता है। विक्राइल कहाँ काम आता है, ये किससे बना होता है, है ना, जिसको एथिकॉन भी कहते हैं। देखो कैसे नीडल होल्डर से लोड किया, थ्री फोर्थ्स को आपने पकड़ा है, है ना, और three fourth one by eight inches आपने डाउन जो टिप है उससे वहाँ से पकड़ा है और आपको आगे फॉरवर्ड करना है। नेक्स्ट, केयर ऑफ इंस्ट्रूमेंट, ये भी बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है, है ना। हमेशा डिस्टिल वाटर से ही आपको क्लीन करना है, है ना, इंस्ट्रूमेंट को। उस पर कोई भी ब्लड आपको ड्राई नहीं होने देना, है ना, और ना ही सलाइन पोर करना, क्योंकि सलाइन और ब्लड अगर आप करेंगे तो वो कोरोजन इफेक्ट लाएगा, जिसकी वजह से आपके इंस्ट्रूमेंट ख़राब हो सकते हैं, है ना। ये क्वेश्चन पूछा गया था इसलिए मैंने इसमें डाला है। सक्शन को हमेशा आपको फ्लश करना है, है ना, कैसे फ्लश करना वो मैंने आपको प्रोसीजर ये दिखा रखा है इमेज में, वो आप देख लीजिएगा, है ना। पावर इंस्ट्रूमेंट को कभी भी उसकी जो बैटरीज है उसको आपको पानी में नहीं डालनी है, है ना, ख़राब हो, हो सकती है, है ना। और this is my complete of instrument. Next मैं uh, और इंस्ट्रूमेंट के वीडियो लेके आता रहूँगा। आई होप सो इसमें सर्जिकल के आपके ऑलमोस्ट इंस्ट्रूमेंट कवर हो जाते हैं। ओबीजी के मैं उधर कवर कर ही रहा हूँ, फंडामेंटल में ये कुछ इंस्ट्रूमेंट है ये कवर हो रहे हैं। नेक्स्ट आप मेरे वीडियो में देखिएगा, पार्ट टू में कुछ और सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट मैं लाऊंगा। अ, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास पहुंच सके। और नवीन है मेरा नाम, धन्यवाद।